नमस्कार दोस्तों मैं भोलू जानिर आप सभी का हर्दिक स्वगत करता हूं आपके अपने चैनल अपना सुल्तानपूर पर सुल्तानपूर पुलिस लाइन सुल्तानपूर सभागार में मासी का प्रादो की समिठ चवार रुक्ता में तुक दिये वस्तक निर्देश सुल्तानपूर आदर सिरीगोस्वामी बाबा इंटर्मीडियर कॉलेज में विस्वगैट प्रिवार के दोरा कन्यका उसल के ताथ बच्चों को किया गया है जागरूप सुल्तानपूर तुराप खानी में जुलूस के दावरान संचालक जी सानली ने जाती दर्म की राजनी तिक करने वालों को दिया मानवता का संदेश ओमार में पासे युवक्त ने सुल्टानपूर सांसरमिंका के इमेल से कर रही थी मदद सांसरमिंका गाने ने बारत लोटने के विवस्ता की सुने से सुल्टानपूर में स्याम सुन्दर बने कोतवाली देहाद के एसे चोधी वक्ता सुल्टानपूर बराउसा में चोरी का खुलासा ना होने पर नाराज हुए व्यापारी संगट अंदोलन करने की दीचेतावनी सुल्टानपूर के लमोचेतर में कच्चत तीन में पढ़ने वाली चात्रा के साथ दुसकर्म चात्रा की माने पुलिस को दी तहरीड मुकद्मा दर्ज सुल्टानपुर जिला कांग्रेस कामेटी कार्याले में कांग्रेस जिला 10 बोले अजयरा के नियोतत में यूपी में लाराय का कांग्रेस का पर्चम सुल्टानपुर जिलास पताल में राष्टी समाजिक सेवस संग द्वारा मरीजों और तीमापदारों को किया गया नीसुलक भोजन वित्रल लगी रही लंबी कहतारे सुल्टानपुर सेमेस कारेले में हाईवी एड्स की रोक्तान को लेकर हुई आहम बैटक दिये गया वस्तक जरूरी निर्देश सुल्टानपुर परवानचल एक्सपरस फेपर गाय को बचाने के चक्कर में आलू से भरी ठ्रक पलिटा कोई हाता हत नहीं सुल्टानपुर में कांगरेश जिला अड्यस ने कहा कि अजेर आयपूरी इमान्दारिवा निस्टा के साथ करेंगे अपने करतव देओ का सुल्तान पूर पुलीश अधिकषक का रेम वैवार्यों ने पुलिस अधिक चग को 15지가 को क्योंत व्हां पट्र कि सुल्तान पुर सुभा संरबोज की पूर्य तिती पर भास पाईं ने थीऊ मार्केट Caseyप निता घिक प्रफिजानगीर के साथ सुल्तानपुर्जिले से बुलेटीन खबरे खबर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सस्क्राइब करके घंटे दबाएए खबर आप कहां से देख रहे थे कमेंट करके हमें अवस्त बताइए कि आप ये खबर कहां से देख रहे थे आपको ए खबर कैसी लगी जुड़े रहे ये बोलु जांगीर के साथ अपना सुल्तानपुर्ज निउस चैनल से सुल्तानपुर्ज निउस चैनल को सस्क्राइब करें अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए अगर आपका हमारे लिए कोई सुजाओ हो तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए